नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। स्वागत है आपका Kundli Tv के शो पंडित जी कहिन में, जिसमें हम आपको वास्तु एस्ट्रोन्यूमरोलॉजी से जुड़ी बेहद रोचक जानकारी देते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपकी मुलाकात करवाते हैं आचार्य कमल नंदलाल जी से। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों, आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, मृत्यु जीवन की सच्चाई है और कहा जाता है कि जब व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त हो जाता है तो उसकी आत्मा की शांति के लिए घर में गरुड़ पुराण पढ़ा जाता है। आज हम पंडित जी से जानते हैं कि इसका आधार क्या है और ये क्यों पढ़ा जाता है।
नेहा, बहुत अच्छा प्रश्न है और मैं बहुत संक्षिप्त में बताऊंगा, अगर हम लंबा करके बताएं तो इसका कोई एंड नहीं है।
जी। जी।
समझना होगा गरुड़ कौन थे, ये भी समझना होगा इस पुराण की रचना क्यों हुई, ये भी समझना होगा कि इसका इस्तेमाल कहाँ है और क्या इसे पढ़ा जा सकता है, नहीं पढ़ा जा सकता।
जी।
हम सब बातों को समझेंगे।
जी।
सबसे पहले हमें यह समझना होगा गरुड़ क्या है।
जी।
गरुड़ भगवान विष्णु के वाहक हैं।
जी।
भगवान विष्णु के बहुत सारे वाहक हैं, उनमें से एक शेष भी है जिस पर वो सवार रहते हैं, और गरुड़ भी हैं।
जी।
गरुड़ का काम है विष्णु का वहन करना। वहन का मतलब उन्हें ले जाना एक जगह से दूसरी जगह। विष्णु क्या है समझना होगा। विष्णु विस्तृत रूप से शरीरी है, यानी कि आत्मा है।
जी।
वो आत्मा है जो परमात्मा कहलाती है इस जगत में, इस पृथ्वी पर, संपूर्ण ब्रह्मांड में नहीं, इस पृथ्वी पर, हमारे सोलर सिस्टम में। जो विष्णु के वाहक हैं वो बेसिकली परागमन करते हैं आत्माओं का। गरुड़ बेसिकली एक ऐसा पक्षी है जिसकी प्रजाति पाई जाती है और बहुत कम जगह पाई जाती है।
जी।
यूजुअली कंबोडिया के इधर उसकी प्रजाति पाई जाती है। लेकिन गरुड़ बेसिकली एक शुभ पक्षी नहीं है। उसका काम है किसी भी प्रेत को यहां से वहां पहुंचाना। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार लाल किताब एक ऐसी पुस्तक है जो हमें गरुड़ पुराण के संबंध में भी एस्ट्रोलॉजिकल सिग्निफिकेंस देती है।
जी।
जब किसी भी व्यक्ति पर राहु की महादशा चल रही होती है या राहु में बृहस्पति का अंतर आ रहा होता है, ऐसी जगहों पर जहां मृत्यु तुल्य कष्ट होते हैं वहां पर गरुड़ पुराण पढ़ने की सलाह दी जाती है।
जी। जी। तो पंडित जी, गरुड़ पुराण जैसे कि हमें पता है कि ये मृत्यु के बाद आत्मा की शांति के लिए पढ़ा जाता है, तो इसको क्या जीते जी हम पढ़ सकते हैं?
जी देखिए, कुछ केसेस में ये ज़रूर पढ़ी जा सकती है, लेकिन इसे घर में पढ़ना नहीं चाहिए, इसे मंदिर में बैठकर पढ़ना चाहिए।
जी। जी।
या अगर आप घर में अगर एकलव्य हैं, यानी कि अकेले हैं एकांत में, तो आप इसे ज़रूर पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसको पढ़ने पर यम का सेगमेंट जो है वो शुरू हो जाता है।
जी।
जिस किसी भी व्यक्ति के कुंडली में अगर आयु भाव में शनि गोचर करता है या मृत्यु भाव में या छठे भाव में राहु गोचर करता है, ऐसे व्यक्तियों को सलाह दी जाती है कि मृत्यु तुल्य कष्ट को टालने के लिए, अपनी आत्मशुद्धि के लिए आप गरुड़ पुराण का पाठ करें।
जी।
लेकिन नॉर्मल केसेस के अंदर इसे घर में कभी नहीं पढ़ा जाता, क्योंकि ये मृत्यु उपरांत जो हमारा सूतक लगा है उसे टालने के लिए, उससे पार पारने के लिए महापताका है, जहां पर विष्णु जो है वो व्यक्ति की आत्मा को पार लगाते हैं। देखिए, मृत्यु के पश्चात जब व्यक्ति अपना शरीर त्यागता है तो उसकी इंद्रियों में से अशुद्धि निकलती है। उसके बाद में उसको वैतरणी, एक नदी जो यहां से यम नियम तक जाती है, स्वर्ग तक या नरक तक जाती है, उसे वैतरणी कहा गया है। तो वैतरणी को पार करने के लिए आपको गाय की पुच्छ पकड़नी पड़ती है। कई लोग जीते जी वैतरणी पार करते हैं, गाय की पुच्छ पकड़ के नदी पार करते हैं, तो उनको यम नियम टाल दिए जाते हैं उन पर। कुछ लोग अपना स्वयं श्राद्ध कराते हैं, स्वयं श्राद्ध के बाद में आप गरुड़ जरूर पढ़ सकते हैं, नियमित रूप से पढ़ सकते हैं। लेकिन मूलतः गरुड़ पुराण जो है वो सहायक होती है प्रेत को देवलोक तक पहुंचाने के लिए, मृत्युलोक तक पहुंचाने के लिए। और ये जो बारह दिन का समय है, जो बारह दिन का काल है, जब गंगा प्रसादी करने के बाद में घर में शुद्धि की जाती है, तब तक जो प्रेत है हमारे चारों इर्द गिर्द रहता है और उसके पश्चात में उसे जगह मिलती है कि वो आगे जाकर यम लोक तक पहुंच सके। तो ये जो पीरियड है बारह दिन का, ये इंपॉर्टेंट होता है गरुड़ पुराण पढ़ने के लिए और उसके श्रवण के लिए।
जी। तो पंडित जी, ये ग्रंथ हमें आत्मा के रहस्य के बारे में शिक्षा तो देता ही है, उसके साथ साथ हमें कौन सी और शिक्षाएं इस ग्रंथ से मिलती हैं?
बिल्कुल। देखिए, मूलतः ये शिक्षा जो है ये जन्म से लेकर मरण तक की पूरी शिक्षा है। वो ऐसी शिक्षा है कि कैसे जीव उत्पन्न होता है, कैसे योनि से वो उदय होता है उसका, किस प्रकार के वो कर्म करता है और किस प्रकार से वो एक दिन मिट जाता है।
जी।
मिटने के बाद में फिर से उसको अपने कर्मों के आधार पर फल मिलते हैं और किस प्रकार उसके साथ में आत्माओं को यातना मिलती है बुरे कर्मों पर, ये सारा का सारा पदार्पण इस शास्त्र के थ्रू होता है। उसके बाद में निश्चित रूप से फिर किस प्रकार से व्यक्ति पुनर्जन्म लेता है, इसकी भी पूरी व्याख्या है। गरुड़ पुराण अपने आप में महापुराण है। अगर कोई भी व्यक्ति शनि से संबंधित, राहु से संबंधित, मार्केश की महादशा में से पढ़ता है तो निश्चित रूप से बहुत शुभ फल प्राप्त करता है और उसकी प्रॉब्लम्स कट जाती हैं। लेकिन इसका नियमित रूप से घर में पाठ करना निषिद्ध है।
अभी पंडित जी ने बताया कि गरुड़ पुराण जो है वो जीते जी नहीं पढ़ा जाता और घर में भी नहीं रखा जाता। तो पंडित जी मेरा एक क्वेश्चन है कि जैसे मृत्यु के बाद ये घर में ही पढ़ा जाता है, उसी घर में पढ़ा जाता है जिस घर में उस व्यक्ति की मृत्यु हुई है, तो इसको पढ़ने या सुनने का अधिकार किस किस व्यक्ति को होता है?
जी देखिए, जिस पर भी पातक लगेगा उसे इसे सुनने श्रवण करने का अधिकार है।
जी।
कई घरों के अंदर ब्राह्मण सिर्फ स्टार्ट कराते हैं इसे दिन के समय पे या पूरे दिन भर में, क्योंकि इसकी ज्योत निरंतर जलती है।
जी। जी।
तो इसमें कोई भी इसका पाठ पवित्र अवस्था में कर सकता है, लेकिन मूलतः कई जगहों पर सोशल ऑब्लिगेशंस है।
जी।
कई जगह पर अग्निदाह का जो संस्कार है वो सिर्फ एक व्यक्ति करता है, या तो बड़ा पुत्र करता है या कोई भी।
जी।
लेकिन कई जगह पर चार कांधियों की आवश्यकता होती है, चारों के चारों अग्नि संस्कार देते हैं। ये अलग-अलग ट्रेडिशंस हैं, ठीक है।
जी।
कुछ लोग जो मुखाग्नि देते हैं, मुखाग्नि यानी कि कपाल क्रिया जो करते हैं, उसको सिर्फ अधिकार होता है। कई जगह पर यह अधिकार उन सभी पर है जिनके ऊपर पातक लगा है। देखिए, ये मूलतः वैसे तो सभी लोग पढ़ सकते हैं जिनके ऊपर पातक लगा है या जिनके ऊपर मृत्यु का आजकल लोग पातक नहीं समझते हैं, सिर्फ सूतक समझते हैं। तो आप यूं मान लीजिए कि जिनके ऊपर इफेक्ट आया है डायरेक्ट, जैसे गोत्री होते हैं जो, या वो लोग जो मूलतः परिवार से जुड़े हुए लोग हैं, वो श्रवण कर सकते हैं इसका। और इसका श्रवण वो लोग भी कर सकते हैं जिन्होंने मूलतः अग्निदाह संस्कार दिया है। वैसे मूलतः ये आप लोगों का ही अपना लोकल कस्टम और ट्रेडिशन होता है। कई जगह पे एक मुखाग्नि देते हैं जो कपाल क्रिया करते हैं। कई लोग ऐसे भी हैं कई जगहों पे जहाँ चार कांधी जो हैं वो अग्निदाह संस्कार देते हैं और जो कपाल क्रिया करते हैं। तो चारों को मूलतः सुनना चाहिए और सुना जाता है, और चारों को साथ में बैठकर भोजन करना होता है, एक नियम है।
तो लेते हैं पंडित जी से आज के लिए स्पेशल टिप।
देखिए, सबसे बेहतर ये रहता है कि घर में कभी भी गरुड़ के साथ में भगवान विष्णु की पिक्चर नहीं लगानी चाहिए, लेकिन जहाँ पर भी मंदिरों के अंदर भगवान गरुड़ विष्णु के साथ में विराजित हैं, वहाँ पर अकाल मृत्यु को टालने के लिए और प्रेत क्रियाओं से बचने के लिए कईयों पर जहाँ पर प्रेतादि की प्रॉब्लम आती है, ऊपरी हवाओं की प्रॉब्लम आती है, तो वहाँ पर ओम गरुड़ ध्वजाय इस मंत्र का आप जाप करें और भगवान विष्णु और गरुड़ पर निश्चित रूप से हल्दी से पीले किए हुए उड़द आप ज़रूर चढ़ाएं, प्रेत बाधा से भी मुक्ति मिलती है इससे।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम उम्मीद करते हैं हमारे सभी दर्शकों को बहुत कुछ जानने के लिए मिला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे, पंडित जी से सवाल जवाब करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV, Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।